देश से क्षमा मांगते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तीनों कृषि कानून को वापस लेने की बात कही है। हमारे साथ भारतीय जनता पार्टी किसान मोर्चा के पूर्व अध्यक्ष और भाजपा के राज्यसभा सांसद विजय पाल सिंह तोमर जी मौजूद हैं। तोमर साहब, पहले प्रधानमंत्री ने क्षमा मांगा, उसके बाद कहा कि तीनों कृषि कानून को हम वापस लेंगे।
जो भी प्रधानमंत्री जी ने निर्णय किया है वो बहुत दूरदर्शितापूर्ण निर्णय है और हमेशा वो निर्णय करते हैं देश के हित को ध्यान में रख के करते हैं, तो इसलिए हम उनके कदम का स्वागत करते हैं। लेकिन जहाँ तक कृषि कानूनों का सवाल है, मुझे इसमें कोई कहने में संकोच नहीं है। मैं जो राज्यसभा में बोला था वो अब भी कह रहा हूँ, ये किसानों के पक्ष में थे तीनों कृषि कानून। हमारा बागपत का किसान हरियाणा नहीं बेच सकता था, मंडी के बाहर बेच नहीं सकते थे, एक स्टेट का दूसरे में जाने, सारे रजिस्ट्रेशन किसानों पे ही लगे हुए थे और इसीलिए किसान की हालत इतनी नीचे आई। और जितनी भी कमेटी बनी कृषि सुधार के लिए, सबने सिफारिश की थी, उनको ध्यान में रखकर इन सब स्टेक होल्डर्स को बुलाया गया जो आंदोलन कर रहे हैं, ये भी थे उन मीटिंगों में, और तब ये कानून बनाए गए थे। और किसानों ने इन कानूनों के पास होने के बाद देश के अस्सी फीसदी से अधिक किसान इतने उत्साहित थे कि रिकॉर्ड पैदावार की है। जब लॉकडाउन के टाइम में सब बंद था, सबकी जो आर्थिक विकास दर की वृद्धि थी निम्नतम स्तर पर थी, तब भी कृषि उच्चतम स्तर पर जा रहा था।
पर आखिरकार वजह क्या रही, जब सब कुछ ठीक था और किसान के हित में कानून था तो वापस लेने की वजह?
देखिए, ऐसा है कि आखिर ये देश का नुकसान तो बहुत हो ही रहा था, चारों तरफ बैठे हुए थे, बंद, कभी ट्रेन बंद हो जाती थी, तीन तीन चार चार घंटे जनता परेशान होती थी, और ये आखिर बीस परसेंट भी लोकतंत्र का हिस्सा तो हैं। तो इसलिए कोशिश माननीय प्रधानमंत्री जी की है कि देश हित में इन सबको एक राय बना के आगे निर्णय करना।
पर जो किसान नेता है राकेश टिकैत, अभी भी वो विश्वास तो नहीं कर रहे हैं प्रधानमंत्री ने, जबकि कहा कि आप वापस चले जाइए, पर्व त्यौहार अपने घर पे मनाइए, पर राकेश टिकैत अभी भी अड़े हुए कि वापस नहीं जाएंगे जब तक सत्र नहीं चलेगा, आप कानून रद्द नहीं होगा तो वापस।
चलिए, राकेश टिकैत तो, तो भी जाने, ये उनका निर्णय है। छब्बीस जनवरी को याद करें, सरदार अपने उन्होंने क्या कहा था बी एन सिंह जी ने, वो वहीं से वापस चले गए थे। जो तय हुआ था दिल्ली पुलिस के साथ, उसको ना जाके लाल किले की तरफ क्यों चले ये? तब सरदार बी एन सिंह हटे वहाँ से कि नहीं, हमारे लिए देश पहले है। तो प्रधानमंत्री जी भी देश पहले है, इस बात को ध्यान में रख के निर्णय करें।
क्या इस फैसले को हार और जीत के तौर पर देखना उचित होगा?
नहीं देख नहीं देखना चाहिए, हार जीत का नहीं देखना चाहिए। किसानों से जुड़ा हुआ फैसला है, हार जीत के तौर पर तो कतई नहीं देखना चाहिए।
विधानसभा चुनाव पर कोई असर पड़ेगा, चूंकि आप यूपी से आते हैं, UTTAR PRADESH?
नहीं, नहीं, विधानसभा चुनाव पर ना पहले कुछ असर था ना अब असर पड़ेगा। जो BJP के साथ थे वो उसमें वृद्धि हुई है, कोई टूटा नहीं है।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया BHARAT SAMACHar को समय देने के लिए। कैमरामैन रोहित के साथ रवि सर्राफ, BHARat SAMACHar, Delhi.